नमस्कार, Asia News India में आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
देश में नागरिकता संशोधन अधिनियम सोमवार से लागू हो गया। 2019 में जब इसका कानून संसद में पारित हुआ था, तब देश में कई जगह विरोध हुआ था। गुवाहाटी में ऑल असम स्टूडेंट्स यूनियन के बैनर तले लोग सड़कों पर उतरे थे और हिंसा भड़की थी। इसके बाद सीएए का मामला थम गया था। बीते दिनों जब गृह मंत्री अमित शाह ने लोकसभा चुनाव से पहले सीएए लागू करने का बयान दिया, उसके बाद आसू ने विरोध की तैयारी शुरू कर दी थी। इस बार 30 जनजाति संगठन और 16 दलों का विपक्षी मंच विरोध में उतरा है। एक दिन पहले आसू ने राज्य में 12 घंटे की भूख हड़ताल भी की थी। अब मंगलवार से राज्य में इनके प्रदर्शन शुरू हो जाएँगे। असम पुलिस सूत्रों के मुताबिक विरोध रोकने के लिए गुवाहाटी में जगह-जगह बैरिकेडिंग कर दी गई है। कई थाना क्षेत्रों में खाली परिसरों में अस्थायी जेलें बनाई जा रही है। राजनीतिक विश्लेषकों की माने तो इस बार आंदोलन उग्र हुआ तो ये राज्य की सभी चौदह लोकसभा सीटों पर असर पड़ेगा। पिछले लोकसभा चुनाव में भाजपा नौ सीटें जीती थी। असम में कांग्रेस की अध्यक्षता में बने 16 दलों के संयुक्त विपक्षी मंच ने सीएए के खिलाफ बड़े आंदोलन की धमकी दी है। मंच के सदस्यों ने गुरुवार को असम के राज्यपाल गुलाब चंद कटारिया से मुलाकात की और राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के लिए एक ज्ञापन सौंपा, जिसमें केंद्र की ओर से असम के लोगों पर सीएए थोपने से रोकने का अनुरोध किया गया है।
इसी के साथ बने रहिए Asia News India के साथ। धन्यवाद।